नमस्ते सदावत्सल्य मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, मैं किशन चंद आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। चलिए बढ़ते हैं पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। दोस्तों आप सब जानते हैं कि Solar industries भारत की वो प्राइवेट सेक्टर की कंपनी है जो कि भारतीय सेना के लिए रॉकेट सिस्टम को बना रही है। Solar industries के द्वारा 150 किलोमीटर रेंज वाला जो रॉकेट सिस्टम है उसके लिए बाकायदा सोलर इंडस्ट्री ने अपने खुद के फंड का इस्तेमाल किया है, जो कि बहुत ही अच्छी बात कही जा सकती है। और वे अब भारतीय सेना से अप्रूवल का भी इंतजार कर रहे हैं। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि ये बात तब सामने आई है जब सेना ने डीआरडीओ से कहा है कि पिनाका थ्री वेरिएंट को बनाया जाए, जो कि बिल्कुल सोलर एक्सप्लोजिव इंडस्ट्री की तरह होनी चाहिए। दरअसल Solar industries 250 किलोमीटर रेंज वाले टैक्टिकल क्रूज मिसाइल्स का भी ऑफर भारतीय सेना के लिए कर चुकी है, जो कि एक सस्ते मिसाइल होगी ब्रह्मोस मिसाइल की तुलना में। आपको मैं बता दूं कि जहां ब्रह्मोस मिसाइल 40 करोड़ रुपए के आसपास की कीमत में आती है, तो वहीं ये जो टैक्टिकल क्रूज मिसाइल होगी वो मात्र 8 करोड़ रुपए की आएगी, जो कि युद्ध में एक बड़ा गेम चेंजर भी होगी और साथ ही साथ सस्ती भी होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों कुछ खबरें सामने आई हैं जो कि ब्रह्मोस एरोस्पेस को लेकर आ रही है। कहा जा रहा है कि ब्रह्मोस एरोस्पेस अब एक ब्रांड न्यू प्रोजेक्टाइल बेस्ड को बनाएगा, जो कि स्थानीय स्तर पर तैयार की गई टेक्नोलॉजी से बनाई जाएगी और इसे BrahMos M नाम दिया जाएगा। और ये बिल्कुल नई मिसाइल होगी जिसमें कि सारे कंपोनेंट्स स्वदेशी टेक्नोलॉजी के होंगे और ये वो टेक्नोलॉजी होगी जो कि ब्रह्मोस एरोस्पेस ने अपने रॉकेट के लिए बनाई है, यानी कि BrahMos M में रैम जेट इंजन टेक्नोलॉजी भी होगी, जिसका मतलब साफ है कि ये जो नई BrahMos M है उसकी रेंज 800 किलोमीटर होगी। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। HAL के चेयरमैन की तरफ से कहा गया है कि HAL 16 Tejas mark one A fighter jet की डिलीवरी इस वित्तीय वर्ष में करेगी और 31 मार्च 2025 तक ये फाइटर जेट इंडियन एयरफोर्स को मिल जाएंगे। और इन 16 Tejas mark one A fighter jet के शामिल होने के बाद इंडियन एयरफोर्स की ताकत और बढ़ेगी और साथ ही इन फाइटर जेट्स की इन्हांस क्षमता भी होगी, खास करके इनके एवियोनिक्स, रडार और वेपन सिस्टम को लेकर। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड ने पहला डाइविंग सपोर्ट वेसल निस्तार का सी ट्रायल पूरा कर लिया है, जिसे कि भारतीय नौसेना के लिए वो तैयार कर रहे हैं। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। भारत की दूसरी nuclear powered ballistic missile submarine यानी कि एसएसबीएन 2024 के अंत में इंडियन नेवी में शामिल हो जाएगी। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों भारत के स्वदेशी हेलीकॉप्टर्स को लेकर एक और बड़ी खबर आई है। दरअसल HAL ने वित्त वर्ष 2023-2024 की जो अर्निंग रिपोर्ट है यानी कि आय की रिपोर्ट है, उसमें दो महत्वपूर्ण हेलीकॉप्टर प्रोग्राम के विकास के लिए धनराशि यानी कि फंड आवंटित किया है। रिपोर्ट में बताया गया है कि इंडियन मल्टी रोल हेलीकॉप्टर, जिसे कि हम IMRH कहते हैं, इस प्रोग्राम के लिए 4000 करोड़ रुपए का बजट दे दिया गया है। और ये जो वर्सेटाइल हेलीकॉप्टर होगा वो troop transport, combat search and rescue और रिकॉनेसेंस मिशन के काम आएगा। और IMRH development का जो उद्देश्य है वो विदेशी हेलीकॉप्टरों पर निर्भरता को कम करना है और मी सेवनटीन हेलीकॉप्टरों की बेड़े को बदलना है। साथ ही भारतीय सशस्त्र बलों को घरेलू रूप से निर्मित एक एडवांस मल्टी रोल प्लेटफॉर्म प्रदान करना है। यही नहीं, इसके अलावा दोस्तों यूटिलिटी हेलीकॉप्टर मरीन, जिसे कि UHM प्रोग्राम कहा जाता है, उसके लिए भी अतिरिक्त 2000 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। एएलएस ध्रुव प्लेटफॉर्म पर आधारित ये जो हेलीकॉप्टर है वो विशेष तौर पर भारतीय नौसेना और तटरक्षक बल की जरूरतों को पूरा करने के लिए डिजाइन किया जाएगा, जिन्हें कि युद्धपोतों से भी ऑपरेट किया जा सकता है। और ये जो UHM है ये समुद्री गश्त, निगरानी, समुद्र में खोज और बचाव, अपतटीय संचालन और लॉजिस्टिक सहायता कर सकता है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड भारतीय वायुसेना के सुखोई 30 MKI फाइटर जेट के लिए महत्वपूर्ण अपग्रेड प्रोग्राम के लिए तैयार है। कहा जा रहा है कि HAL की फाइनेंशियल ईयर 2023-2024 की जो अर्निंग रिपोर्ट है उसमें यह बात सामने आई है, जिसमें कहा गया है कि भारतीय रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता की दिशा में एक बड़ा कदम उठाया गया है। इस अर्निंग रिपोर्ट में super Sukhoi 30 MKI upgrade programme के लिए HAL को एक प्रमुख एजेंसी के रूप में चुना गया है और HAL इस परियोजना के मैनेजमेंट, भारतीय विक्रेताओं के साथ सहयोग की देखरेख और इस प्रोग्राम का जो एग्जीक्यूशन है उसे सुनिश्चित करने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा और मेन रोल HAL का ही रहेगा। रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि भारतीय विक्रेताओं के साथ चर्चा पहले से शुरू हो चुकी है और इस सहयोगात्मक काम का उद्देश्य भारतीय एरोस्पेस और रक्षा उद्योग के भीतर घरेलू कंपनियों की विशेषज्ञता और क्षमताओं का फायदा उठाना है। भारतीय विक्रेताओं को शामिल करने से कई तरीके के फायदे मिलेंगे और इस रिपोर्ट में इस बात के भी संकेत दिखाई दे रहे हैं कि इस प्रोग्राम के एक साल के भीतर ये अपना पूर्ण रूप ले लेगा, यानी कि मेटलाइज हो जाएगा एक साल के अंदर। और एक साल की ये समय सीमा बताती है कि विक्रेताओं के साथ चर्चा काफी तेजी से आगे बढ़ेगी और अगले साल इस अपग्रेड प्रोसेस के लिए महत्वपूर्ण योजनाओं को अंतिम रूप भी दिया जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, एक बड़ी खबर चाइना से आ रही है। चाइना ने दोस्तों भारतीय सीमा के पास अपने स्टेल्थ फाइटर J-20 को तैनात कर दिया है। बाकायदा इस बात का खुलासा हाल ही में सैटेलाइट तस्वीरों से हुआ है और दो दिन पहले की ये बात है जिसमें दिखाई दे रहा है कि J-20 फाइटर जेट तिब्बत में शिगास्ते एयरबेस पर डिप्लॉयड है। और शिगास्ते एयरबेस की मैं बात करूं तो ये एयरबेस सिक्किम के काफ़ी पास है और यहीं पर भारत ने कुछ दूरी पर पश्चिम बंगाल में 16 राफेल फाइटर जेट्स भी तैनात कर रखे हैं। यहाँ पर दोस्तों हम सब जानते हैं कि राफेल और J-20 को लेकर कई सारी बातें हो चुकी है और J-20 को ज्यादा बढ़त नहीं है इस रीजन में अगर जंग होती है तो। लेकिन दोस्तों चाइना अपना दबदबा बनाने के लिए इस तरीके की डिप्लॉयमेंट कर रहा है। और यही नहीं दोस्तों, भारत ने S-400 air defence system भी खरीदा हुआ है और उसे भी कहीं ना कहीं तैनात किया गया है क्योंकि स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, उसे डिस्क्लोज नहीं किया जाता है। दोस्तों चाइना सभी देशों पर प्रेशर बना रहा है, जहां उसने ताइवान को चारों तरफ से घेर कर एक प्रैक्टिस की थी, उसे लेकर भी बवाल बचा हुआ है और यही स्ट्रैटेजी वो भारत के साथ भी कर रहा है। लेकिन चाइना हर बार भूल जाता है इस बात को कि ताइवान ताइवान है और भारत एक ताकतवर देश है। ऐसे में डिफेंस एक्सपर्ट्स का भी मानना है कि चाइना का जो ये जे ट्वेंटी है उसे डिप्लॉय करना कहीं ना कहीं चाइना की एक स्ट्रैटेजी है और चाइना ने दुनिया में बता रखा है कि उसका ये स्टेल्थ फाइटर जेट है जो कि रडार में नहीं दिखता और इसकी डिप्लॉयमेंट भारत की सीमा के पास करने का मतलब साफ है कि भारत को डराना। अगर आप जे ट्वेंटी को देखें तो इसका साइज काफ़ी बड़ा है और इंजन का नोजल भी, जिसे समझकर जो हमारे डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं वो साफ तौर पर बोलते हैं कि इस तरीके की विशेषताएं इसे स्टेल्थ नहीं बनाती हैं। देखो, हम चाइना को बिल्कुल कम नहीं समझ सकते, कुछ मामलों में जे ट्वेंटी रडार की पकड़ से बच सकता है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। आखिरकार Agnibaan को लॉन्च कर दिया गया है। भारत की स्पेस स्टार्टअप अग्निकुल कॉस्मोस ने लंबे समय के बाद आखिर वो कारनामा कर दिखाया है जिसका सालों से वो इंतजार कर रहे थे। उन्होंने अपने पहले Agnibaan रॉकेट को लॉन्च कर दिया है। ये भारत का एक ऐसा रॉकेट इंजन है जो कि गैस और लिक्विड दोनों तरीके की जो फ्यूल है उनका इस्तेमाल करता है। अग्निकुल ने जिस रॉकेट को लॉन्च किया है उसे Agnibaan यानी कि सब ऑर्बिटल टेक डेमोन्स्ट्रेटर के तौर पर जाना जा रहा है। इससे पहले दोस्तों स्पेस टेक स्टार्टअप ने कई बार इसके परीक्षण लॉन्च करने की कोशिश की थी, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा था। लेकिन आखिरकार श्री हरिकोटा से इसे लॉन्च कर दिया गया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत देश के सभी लोगों ने स्पेस टेक स्टार्टअप की तारीफें की है। Agnibaan की क्षमताओं की अगर बात की जाए तो ये रॉकेट ऑर्बिट में 300 किलोग्राम का पेलोड 700 किलोमीटर की ऊंचाई तक पहुंचा सकता है। और सबसे खास बात इस Agnibaan रॉकेट की ये है कि Agnibaan रॉकेट की launching single piece 3D printed rocket engine के साथ की गई है, जो कि दुनिया की पहली उड़ान है और ये भारत के स्पेस सेक्टर में बढ़ रही ताकत को दुनिया के सामने दर्शाती है। तो फिलहाल ये थे अभी तक के टॉप Defense Updates. वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न, जवाब या आपको कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलता हूं नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।